नमस्कार मैं दिपीका सिंग एंजीपी लाइव न्यूज में आप सबका स्वागत करती हूँ चलिए अब नजर डालते हैं आज की प्रमुक खबरों पर नमस्कार सभी को मेरा नाम है प्रांतिक रे जनल मैनेजर प्राइड ओटल नापपूर पहले तुम्हें बताऊंगा प्राइड ओटल ने इनिशेटिव लिया है ए ए टी एल से जोकि आदानी मोबिलिटी इलेक्ट्री वेहिकल चार्जिंग स्टेशन अलोबर इंडिया में ओपन हो रहा है हमने सिव नौट अनली नापपूर हमने देली और बाकी जितनी प्राइड की बाकी होटल से सब जगह में इस्टेशन लगाना सुड़ू कर दिया है तो प्राइड होटल में जो हमने अभी इंस्टॉल किया है ए पहला होटल नापफू प्रकूर में हैं जहां पे सुवीदा दिया गया है सिव अपनी खुद की गेस के लिए नहीं बाकि जाते हैं कोई भी मुसाफिक कोई भी गेस के लिए जो कि आपना इधर में आपना जो फोर उईलड सेशन है और जो अपना टू-ईलर दोनों को एक साथ में चार्जिंग कर सक तो यह सुभीधा आपने एक तो गेट के साथ ही लगा हुआ है जहां पे गेस्ट आके इमिडियेटली अपना एप डाउनलोड करके उसमें अपना वालेट में अपना पैसा डालके यह चार्जिंग सेशन को खुद सेल्फ चार्जिंग करके जा सकते हैं जिसके लिए गाइड इससे अपने जो पोलुशन कांट्रोल जो लेवल है नागपूर में जो आज ड्राइब चल रहा है सब जगा में जो इलेक्टिक वेहिकल में यह भी एक चार्जिंग सेशन नागपूर के लिए बहुत बड़ी है कि एडिशन वैलू होगा देखिए यह डिपेंड करते हैं कि आप कितने यूनीट अब चार्जिंग लेते हैं वेहिकल में हमने जनरली एक यूनीट वेहिकल के आधा गंटा में एक चार्जिंग फूल वेहिकल हो जाता है टूइलर्स के लिए भी होता है यह शॉर्टगन में अपना दो स्टेशन एक थार्टीएट के डबलू शॉर्टगन यह है जिससे आपकी फोर्विलर स्टेशन होगा और जो टूइलर के लिए है वो आपने किट्स को खुद लगा के जो वेहिकल में रहते हैं उनके साथ करे है यह आप आपको डाउनलोड करना पड़ेगा इसमें जाके आपको वालेट में अपना पैसा भरना पड़ेगा जैसे आपने पैसा उसमें डाले चार्जिंग स्टेशन में आप जैसे आपने कार में लगाए तो आटमेटिक जितने यूनित आप कॉन्सुम करेंगे ओ यू ने अच्प्रीड ओधिटल ने पने इलेक्रोंग वेहिकल चारज़न श्टेशन का उठगाटन किया हुआ है ये नाख़ूर का पहिला ऐसा चारज़न श्रेशन है'm ये विट साइब श्रठोंगी लेक्रोंगे वेहिकल आुट्साहिट आवर आवारः आवरो और अपने कोई एलेक्ट्रोनिक वेहिकल्स यूज करना बहुत जरूरी है और जब अपने एलेक्ट्रोनिक वेहिकल्स यूज करते हैं तो नापपूर पॉलूशन कम कर मेंने में इलेक्ट्रोनिक वेहिकल्स यूज करके उसमें इसका जरूर हाथबर लगेगा उसका बहुत मदद होगी और इस टाइप के और भी electronic stations और electronic vehicle charging stations आना जरूरी है so that there will be no hassle in using electronic vehicles कहीं ऐसा हो सकता है कि बहार गए अगदम अपना charge कम हो गया तो वहाँ पर difficulty ना आए इसलिए ये सुविदा होनी जरूरी है तो ये थी अब तत की प्रमुक खबरे आप हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए और देखते रहिए NGP Live News झाल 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 झाल